Synthetic fibres और Plastics ऐसे सब्सटेंसेस हैं जिनका इस्तेमाल हम लोग डेली लाइफ में कई जगहों पर करते हैं और इन्हीं सब्सटेंसेस के बारे में चैप्टर नंबर थर्टीन में हमें अच्छे से पढ़ना है। इस चैप्टर को भी हम लोग मल्टीपल पार्ट्स में कंप्लीट कर लेंगे। ये सबसे पहला पार्ट है और अगर आपको इसके अगले पार्ट्स का वीडियो भी चाहिए तो कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा। आपके क्लास के ऑलमोस्ट हर सब्जेक्ट के वीडियोस आपको DAV GURU के PLAYLIST में मिल जाएंगे, जिनकी मदद से आप अपने एग्जाम्स का बेहतर तरीके से तैयारी कर सकते हैं। यहाँ पर डेली नए वीडियोस भी ऐड होते रहते हैं, इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। इस चैप्टर में भी हमें कई सारे टॉपिक्स कवर करने हैं। सबसे पहले तो हम लोग चैप्टर का इंट्रोडक्शन देखेंगे कि आखिर इस चैप्टर में है क्या। उसके बाद synthetic Fibres के बारे में पढ़ना शुरू करेंगे। इसके अंदर दो सब टॉपिक्स हैं। उसके बाद Plastics के बारे में पढ़ेंगे, इसमें भी दो सब टॉपिक्स हैं। उसके बाद पढ़ेंगे कि Plastics हमारे इन्वायरमेंट के लिए कैसे होते हैं, इसके अंदर भी दो सब टॉपिक्स हैं। तो चलिए चैप्टर का एक्सप्लेनेशन शुरू करते हैं। आप पूरे क्लास को अच्छे से अटेंड कीजिए, हर टॉपिक को समझिए ताकि एग्जाम में कहीं से भी क्वेश्चन बनाकर पूछा जाए आप उसको आसानी से आंसर कर पाएँ। प्रीवियस क्लास यानी कि क्लास सेवन में हमने कई फाइबर्स के बारे में पढ़ा था, जैसे कि जूट, कॉटन, वूल और सिल्क। ये सभी या तो प्लांट फाइबर्स होते हैं या तो एनिमल फाइबर्स होते हैं और ये इस पे डिपेंड करता है कि ये हमें किस सोर्स से मिल रहा है। अगर फाइबर हमें प्लांट से मिल रहा है तो उसको प्लांट फाइबर कहेंगे और एनिमल से मिल रहा है तो उसको एनिमल फाइबर कहेंगे। कलेक्टिवली ये सभी फाइबर्स जिनमें कॉटन, जूट, वूल और सिल्क आते हैं, ये सभी हमें नेचुरल सोर्सेज से मिलते हैं। इसी वजह से इन फाइबर्स को नेचुरल फाइबर्स भी कहा जाता है। सभी नेचुरल फाइबर्स से फैब्रिक्स बनाए जाते हैं और उन फैब्रिक्स से कपड़े बनाए जाते हैं। इन फाइबर्स का इस्तेमाल कई सारे घरेलू सामान बनाने के लिए भी किया जाता है, जैसे कि रस्सी भी फाइबर से ही बनाए जाते हैं, कारपेट्स भी फाइबर से ही बनाए जाते हैं और भी बहुत सारे डेली यूज़ के आर्टिकल्स होते हैं जिनको फाइबर से ही बनाया जाता है। आपको दो और ऐसे चीज़ों के नाम कमेंट में लिखकर बताने हैं जो कि नेचुरल फाइबर से बनते हैं। हालांकि फाइबर्स और फैब्रिक्स का डिमांड इतना ज़्यादा है कि केवल नेचुरल फाइबर से इस डिमांड को फुलफिल नहीं किया जा सकता है। इस तेज़ी से बढ़ते हुए डिमांड को पूरा करने के लिए हमारे वैज्ञानिकों ने आर्टिफिशियल फाइबर डेवलप कर लिया है। इन फाइबर्स को synthetic fibre या मैन मेड फाइबर भी कहा जाता है। आर्टिफिशियल फाइबर या synthetic Fibres ऐसे फाइबर्स होते हैं जिनके लिए हमें नेचर पर नहीं के बराबर डिपेंड होना पड़ता है और इसको लैब में बनाया जा सकता है। और अब हमें synthetic fibre के बारे में ही डिटेल में पढ़ना है। तो चलिए इस चैप्टर का सबसे पहला मेन टॉपिक स्टार्ट करते हैं, Synthetic Fibres. शुरू करते हैं कुछ एग्जाम्पल के साथ। आपने नेकलेस देखा होगा, उसमें जो मोतियां होती है ना, वो धागे की मदद से एक दूसरे से जुड़ी रहती है। खिलौने वाला जो ट्रेन होता है उसके भी सभी वैगन्स आपस में कुछ उसी तरह से जुड़े होते हैं। अगर हम दोनों एग्जाम्पल्स को ध्यान से देखते हैं तो हमें पता चलता है कि दोनों में एक लंबा सा चेन बनता है। इसी छोटे से कॉन्सेप्ट पर ही synthetic fibre भी आधारित है।
Synthetic fibres जो होते हैं ना, उसमें भी बहुत सारे छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स एक चेन बनाकर आपस में जुड़े रहते हैं। वैज्ञानिकों ने रिसर्च करके पता लगाया कि जो नेचुरल फाइबर्स होते हैं वो सिंपल मॉलिक्यूल्स से बने होते हैं, जिनको मोनोमर्स कहा जाता है। यही मोनोमर्स जब बहुत बड़ी संख्या में एक दूसरे के साथ मिलकर एक लंबा सा चेन बना लेते हैं, तब उस चेन को पॉलीमर कहा जाता है। अगर हम इन दोनों वर्ड्स के लिटरल मीनिंग को भी देखें तो हमें दोनों का डेफिनेशन पता चल जाएगा। मोनो का मतलब होता है सिंगल और पॉली का मतलब होता है एक से अधिक, और मर्स का मतलब होता है पार्ट्स। अगर एक ही पार्ट है तो उसको मोनोमर कहेंगे और अगर एक से अधिक पार्ट्स मिले हुए हैं तो उसको पॉलीमर कहेंगे। मोनोमर्स और पॉलीमर के डेफिनेशन को समराइज करके हम बोल सकते हैं कि अगर ये मोनोमर है और ऐसे बहुत सारे मोनोमर्स को ज्वाइन कर दिया जाता है, एक चेन बना दिया जाता है, तब पॉलीमर का निर्माण होता है। A synthetic fibre is also a chain of small units join together. जब बहुत सारे छोटे छोटे यूनिट्स एक साथ मिल जाते हैं, एक साथ ज्वाइन हो जाते हैं, तब एक चेन बनता है और उसी चेन को synthetic fibre कहा जाता है। डू you know में पॉलीमर के बारे में बताया गया है। पॉलीमर एक ग्रीक ओरिजिन का वर्ड है जिसमें पॉली का मतलब होता है मेनी यानी कि बहुत सारे, और मर्स का मतलब होता है पार्ट्स या छोटे छोटे यूनिट्स। यहाँ पर मोनोमर्स का डेफिनेशन है, इसको अंडरलाइन कर लीजिएगा। उसके बाद पॉलीमर्स का भी डेफिनेशन है, यहाँ से लेकर यहाँ तक, और सबसे अंतिम में synthetic fibre का एक प्रॉपर डेफिनेशन दिया गया है। इन तीनों डेफिनेशन को याद कर लीजिएगा। अब हमें समझना है कि पॉलीमराइजेशन क्या होता है। पॉलीमराइजेशन मतलब पॉलीमर का बनना, एग्जैक्टली वही चीज़ है। The process by which polymer is made, ऐसा प्रोसेस जिससे पॉलीमर बनता है, by joining a large number of small molecules, जिसमें बहुत बड़ी बड़ी संख्या में छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स मिलते हैं, इज कॉल्ड पॉलीमराइजेशन। उसी प्रोसेस को पॉलीमराइजेशन कहते हैं। ये भी एक इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, इसीलिए इसको भी अंडरलाइन करके याद कर लीजिएगा। मैन मेड पॉलीमर्स का डेवलपमेंट इसीलिए किया गया था ताकि अभी के समय के बढ़ते हुए डिमांड को पूरा किया जा सके। नेचुरल और सिंथेटिक पॉलीमर्स के अलावा एक और टाइप का पॉलीमर होता है जिसे सेमी सिंथेटिक पॉलीमर कहा जाता है। ऐसे पॉलीमर्स हमें तब मिलते हैं जब किसी नेचुरल पॉलीमर को किसी केमिकल प्रोसेस से होकर गुजारा जाता है। एग्जाम्पल के लिए वल्कनाइज्ड रबर एक सेमी सिंथेटिक पॉलीमर का एग्जाम्पल है, जिसको बनाने के लिए मोल्टेन रबर और मोल्टेन सल्फर को एक खास कंडीशन में मिक्स किया जाता है। उसके बाद वल्कनाइज्ड रबर बनकर तैयार होता है। तो यहाँ तक हमने समझ लिया कि synthetic fibre एग्जैक्टली होते क्या हैं। अब हमें कई Synthetic Fibres के बारे में डिटेल में पढ़ना है। हम जानेंगे कि वो बनाए कैसे जाते हैं और उनका यूज़ क्या-क्या है। सबसे पहला Synthetic fibre है रेयॉन, जिसको कि आर्टिफिशियल सिल्क भी कहा जाता है। क्लास सेवन में ऑलरेडी हमने सिल्क फाइबर के बारे में पढ़ा था, जिसको सिल्क वॉर्म से प्राप्त किया जाता है और इसका खोज चाइना में हुआ था। जो फैब्रिक हमें सिल्क फाइबर से मिलता है वो बहुत ज़्यादा महंगा तो होता है, लेकिन बहुत ज़्यादा सुंदर भी होता है। उसका टेक्सचर बहुत अच्छा होता है। इसी वजह से प्रयास चलते आ रहे थे ताकि सिल्क को आर्टिफिशियली बनाया जा सके।
और नाइनटीन सेंचुरी के अंत तक वैज्ञानिकों को इसमें सफलता भी मिल गई। एक ऐसा फाइबर बना लिया गया जिसके प्रॉपर्टीज सिल्क से काफ़ी मिलते जुलते हैं। इस फाइबर को बनाने के लिए वुड पल्प का केमिकल ट्रीटमेंट किया गया था और इसी फाइबर को आज हम रेयॉन या आर्टिफिशियल सिल्क के नाम से जानते हैं। रेयॉन बनाने के लिए जो रॉ मटेरियल इस्तेमाल किया जाता है वो वुड सेल्यूलोज होता है, लकड़ी के रेशे होते हैं जो कि एक नेचुरल फाइबर है। इसी नेचुरल फाइबर से हमें सिल्क जैसा फाइबर मिलता है, इसलिए रेयॉन को कभी-कभी रीजनरेटेड फाइबर भी कहा जाता है। रीजनरेटेड मतलब फिर से बनाया गया, पहले से नेचुरल फाइबर था ही, उसको प्रोसेस किया गया, उसके बाद सिल्क जैसा फाइबर मिला। रेयॉन को पूरी तरह से आर्टिफिशियल फाइबर नहीं कहा जा सकता है क्योंकि इसका रॉ मटेरियल एक नेचुरल फाइबर है। बिना नेचर के हम रेयॉन नहीं बना सकते हैं। अब हमें देखना है कि रेयॉन का इस्तेमाल कहाँ कहाँ पर किया जाता है। नंबर वन में बताया गया है कि रेयॉन की मदद से हम लोग सिल्क, वूल, कॉटन और लिनन का फील और टेक्सचर इमिटेट कर सकते हैं। आसान भाषा में बोले तो रेयॉन की मदद से हम लोग इन सभी फाइबर्स को कॉपी कर सकते हैं। इसको छूने में भी बिल्कुल वैसा ही लगेगा और इसका टेक्सचर भी वैसा ही लगेगा। रेयॉन को अक्सर कॉटन के साथ मिक्स करके बेडशीट बनाया जाता है और इसको वूल के साथ मिक्स करके कारपेट्स बनाया जाता है। नंबर टू, रेयॉन एक ऐसा फैब्रिक होता है जो स्मूथ, कूल और कंफर्टेबल होता है। रेयॉन को आसानी से किसी भी कलर से डाई किया जा सकता है। रेयॉन को गर्मियों में पहनना सूटेबल होता है क्योंकि इसका फैब्रिक आसानी से पसीने को एब्जॉर्ब कर सकता है। इससे कई तरह के वस्त्र बनाए जाते हैं जैसे कि ड्रेसेस, जैकेट्स, लाइनिंग, सूट्स और हैट्स। और फिफ्थ नंबर में बताया गया है कि इसका इस्तेमाल इंडस्ट्रीज़ में, सर्जिकल प्रोडक्ट्स बनाने में और टायर के कॉर्ड्स बनाने में किया जाता है। टायर आप देखे होंगे, जब भी टायर को काटेंगे ना तो उसमें धागा रहता है, उसी धागे को बनाने के लिए रेयॉन का इस्तेमाल किया जाता है। एक do you know यहाँ पर दिया गया है, इसमें बताया गया है कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री में रेयॉन को दो और नामों से जाना जाता है, एक है विस्कोस रेयॉन और दूसरा है आर्ट सिल्क। रेयॉन का चैप्टर क्लोज। अब हमें दूसरे synthetic fibre के बारे में पढ़ना है जिसका नाम है नाइलॉन। नाइलॉन एक पूरी तरह से आर्टिफिशियल या मैन मेड फाइबर है क्योंकि इसमें किसी भी नेचुरल फाइबर का इस्तेमाल रॉ मटेरियल के रूप में नहीं किया जाता है। नाइलॉन एक पहला फुली synthetic fibre है और नाइलॉन को वंडर पॉलीमर भी कहा जाता है। एक बहुत ही अमेजिंग फैक्ट इस वाले do you know में बताया गया है, शायद आप जानते भी होंगे। ये जो वर्ड है ना नाइलॉन, ये दो सिटीज़ के नाम से मिलकर बना हुआ है। पहला सिटी है न्यूयॉर्क जो कि यूएसए का एक सिटी है और दूसरा है लंदन जो कि ग्रेट ब्रिटेन का एक सिटी है। न्यूयॉर्क से एन वाई ले लिया गया और लंदन से एल ओ एन ले लिया गया। एन वाई एल ओ एन मिलकर बन गया नाइलॉन। ऐसा नाम इसीलिए रखा गया था क्योंकि इस फाइबर का डेवलपमेंट दोनों देशों के वैज्ञानिकों ने मिलकर किया था। यूजेस ऑफ नाइलॉन। अब हमें देखना है कि नाइलॉन का इस्तेमाल कहाँ कहाँ पर किया जाता है।
नाइलॉन एक ऐसा फैब्रिक है जो कि हाईली इलास्टिक होता है और हाईली टेंसाइल होता है। आसान भाषा में बोले तो ये बहुत मजबूत होता है और इसको तोड़ना या फाड़ना बहुत मुश्किल होता है। मजबूती के साथ साथ देखने में भी ये सिल्क जैसा लगता है, जो कि इसका प्लस पॉइंट है। इससे कई सारे घरेलू सामान बनाए जाते हैं, जैसे कि कारपेट्स, सॉक्स, इससे बैग भी बनाया जाता है, रबर बैंड भी बनाया जाता है और रेनकोट भी बनाया जाता है। नाइलॉन का इस्तेमाल मेनली मिलिट्री एप्लीकेशंस के लिए किया जाता है, जैसे कि जो रस्सियाँ होती है, पैरासूट्स होते हैं, वो नाइलॉन के ही बनाए जाते हैं। ये हाईली ड्यूरेबल होता है, बहुत मजबूत होता है। इसी कारण से इसके फाइबर्स का इस्तेमाल सीट बेल्ट्स बनाने के लिए, टायर कॉर्ड्स बनाने के लिए और कपड़ों को बनाने के लिए किया जाता है। इससे ब्रश, कंघी और हुक्स जैसे घरेलू सामान भी बनाए जाते हैं। इन सब के अलावा रॉक क्लाइंबिंग करने के लिए जो रस्सी होती है, जो बहुत मजबूत होना चाहिए, वो भी इसी से बनाया जाता है। और फिशिंग के लिए जो नेट्स होते हैं, जो मछली पकड़ने के लिए जाल होते हैं, वो भी नाइलॉन से ही बनाया जाता है। रेयॉन खत्म, नाइलॉन खत्म, अब तीसरा सिंथेटिक पॉलीमर है टेरेलिन। टेरेलिन भी एक ऐसा सिंथेटिक पॉलीमर है जिससे कपड़े बनाए जाते हैं। नाइलॉन के तरह टेरेलिन भी इलास्टिक होता है और हाईली ड्यूरेबल होता है। ये रिंकल रेजिस्टेंट भी होता है, मतलब ये सिकुड़ता नहीं है, और मॉथ रेजिस्टेंट भी होता है, मतलब इसमें कीड़े नहीं लगते हैं। अब इसके यूजेस देख लेते हैं। अधिकतर इसका इस्तेमाल किया जाता है फैब्रिक्स बनाने के लिए। ये वाटर को एब्जॉर्ब नहीं करता है और ऊपर से बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होता है। इसी वजह से इसकी मदद से सेल्स बनाया जाता है जो कि बोट पर लगा होता है। जैसे ये बोट है और इसके ऊपर सेल लगा होता है ना, बहुत बड़ा कपड़ा लगा रहता है, ये इसी से बनाया जाता है। इससे कन्वेयर बेल्ट भी बनाया जाता है। अगर आप थर्मल पावर प्लांट में जाएंगे तो कोयले को एक जगह से दूसरे जगह बेल्ट की मदद से भेजा जाता है। बेल्ट घूमते रहता है और कोयला यहाँ से यहाँ पहुँच जाता है। ये जो बेल्ट है ना, वो टेरेलिन का ही बना होता है। और इन सब के अलावा इसका इस्तेमाल होम फर्निशिंग के लिए भी किया जाता है। एक और डू you know यहाँ पर दिया गया है, इसमें बताया जा रहा है कि फैब्रिक्स जैसे कि टेरी उल, टेरी सिल्क और टेरी कॉट, इन सबको बनाने के लिए टेरेलिन में उल को, सिल्क को या कॉटन को मिला दिया जाता है। जैसे कि टेरेलिन में अगर उल को मिला दिया गया तो टेरी उल बन गया, टेरेलिन में अगर सिल्क को मिला दिया गया तो टेरी सिल्क, और टेरेलिन में अगर कॉटन को मिला दिया गया तो टेरी कॉट। अभी तक हमने तीन Synthetic Fibres के बारे में पढ़ा, जिसमें कि पहला था रेयॉन, दूसरा था नाइलॉन और तीसरा अभी जस्ट हमने पढ़ा टेरेलिन। अब हमें चौथे synthetic fibre के बारे में पढ़ना है, जिसका नाम थोड़ा लंबा है, पॉलीइथीन टेट्राफ्थलेट। इसको शॉर्ट में पीईटी या पेट भी कहा जाता है। ये ना तो पालतू जानवर वाला पेट है, ना ही खा के भरने वाला पेट है। पेट एक ऐसा सिंथेटिक पॉलीमर है जो कि कॉमनली बॉटल्स बनाने के लिए और बॉक्स बनाने के लिए किया जाता है। जो टिफिन बॉक्स होता है, वाटर बॉटल होता है, वो पेट से ही बना होता है। अब चलिए यूजेस ऑफ पेट देख लेते हैं। सोचिए अगर किसी को पता नहीं होगा कि पेट क्या होता है और एग्जाम में पूछ दिया गया कि यूजेस ऑफ पेट लिखिए, तो वो तो लिख के चले आएगा कि हम लोग अपना खाया हुआ जिस संदूक में रखते हैं उसी को पेट कहते हैं। आपको लेकिन ऐसा नहीं करना है, आपको इसका फुल फॉर्म भी याद रखना है और ये एग्जैक्टली है क्या वो भी याद रखना है। पेट का सबसे पहला यूज़ है कि इसका इस्तेमाल कंटेनर्स बनाने के लिए किया जाता है, जिसमें कि फूड या सॉफ्ट ड्रिंक का पैकेजिंग होता है। पेट से बॉटल्स भी बनाए जाते हैं जिनका इस्तेमाल इंडस्ट्रीज़ में होता है, जैसे कि जितने भी सॉफ्ट ड्रिंक्स बिकते हैं, जो तेल बिकता है और दूसरे फूड आर्टिकल्स बिकते हैं, वो सब इन्हीं बॉटल्स में पैक होके बिकते हैं। पेट से मैग्नेटिक टेप्स भी बनाए जाते हैं जिसका इस्तेमाल ऑडियो वीडियो कैसेट रिकॉर्डर्स में किया जाता है। पांचवा और सबसे अंतिम synthetic fibre जिसके बारे में हमें पढ़ना है उसका नाम है एक्रेलिक फाइबर्स, जिसको शॉर्ट में एक्राइलॉन भी कहा जाता है। ये ऐसे Synthetic Fibres होते हैं जो कि ऊन के जैसे दिखते हैं, बिल्कुल ऊन जैसा आपको दिखेगा। ठंड के दिनों में हम लोग जो स्वेटर पहनते हैं, जो शॉल ओढ़ते हैं, इसमें से अधिकतर नेचुरल ऊल के नहीं बने होते हैं। देखने में सेम टू सेम ऐसा लगता है जैसे कि वो ऊन के बने हैं, जबकि वो एक्रेलिक फाइबर्स के बने होते हैं। एक्रेलिक फाइबर्स के यूजेस देख लेते हैं। सबसे पहला इसका यूज़ है ब्लैंकेट यानी कि कंबल बनाना। इससे बने कंबल काफ़ी हल्के होते हैं और उतनी ही गर्मी देते हैं जितनी गर्मी हमें एक ऊन के कंबल से मिलता है। जो सामान एक्रेलिक फाइबर्स के बने होते हैं वो कम महंगे होते हैं, हमें सस्ते में मिल जाता है और ये बहुत सारे कलर्स में अवेलेबल होता है क्योंकि ये आर्टिफिशियल है। हमारा अगला सब टॉपिक है एडवांटेजेस ऑफ Synthetic Fibres. अभी तक जितने भी Synthetic Fibres के बारे में हमने पढ़ा उससे कुछ फ़ायदा हमें होता है, तभी तो आर्टिफिशियली उसको बनाते हैं। उससे क्या-क्या फ़ायदा होता है वही चीज़ यहाँ पर लिस्ट किया गया है, इंपॉर्टेंट है, आप इसको याद रखिएगा। सबसे पहला फ़ायदा है कि इसका चमक बहुत लॉन्ग लास्टिंग होता है, इसका चमक जल्दी ख़त्म नहीं होता है। ये नेचुरल फाइबर्स के कंपैरिजन में ज़्यादा टिकते हैं क्योंकि ये ज़्यादा मजबूत होते हैं। इनको साफ़ करना भी आसान होता है और इनको सुखाना भी आसान होता है। इसमें रिंकल नहीं होता है, मतलब ये सिकुड़ता नहीं है, इसी वजह से इसमें आयरन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है या हल्के आयरन की ज़रूरत पड़ती है। ये धोने से भी नहीं सिकुड़ता है और साथ ही साथ ये नेचुरल फाइबर्स से कम महंगा होता है। एक्टिविटी नंबर टू भी बहुत सिंपल है, इसमें अलग-अलग फाइबर की टेंसाइल स्ट्रेंथ के बारे में बताया गया है। टेंसाइल स्ट्रेंथ चेक करने के लिए सबसे पहले आपको एक लोहे का स्टैंड ले लेना है और इस स्टैंड में आपको एक कॉटन का धागा पर एक पेन लटका देना है। इस पेन पर आपको वेट रखना है, वेट को धीरे-धीरे बढ़ाते जाना है। जैसे जैसे आप इस पर वेट रखते जाएंगे, जैसे जैसे ये भारी होते जाएगा, इस रस्सी में टेंशन बढ़ते जाएगा और एक समय ऐसा आएगा जब ये रस्सी टूट जाएगी। सेम एक्सपेरिमेंट आपको ऊन के साथ करना है, नाइलॉन के धागे के साथ करना है, टेरिलीन के साथ करना है और रेयॉन के साथ करना है। आप देखेंगे कि कॉटन का धागा जो कि नेचुरल फाइबर से बना है उसे ज़्यादा वेट नाइलॉन का धागा, टेरिलीन का धागा और रेयॉन का धागा झेल लेता है। इसका मतलब ये हुआ कि इन सब का टेंसाइल स्ट्रेंथ ज़्यादा है और कॉटन का टेंसाइल स्ट्रेंथ कम है। इससे हम कंक्लूड कर सकते हैं कि Synthetic Fibres का टेंसाइल स्ट्रेंथ ज़्यादा होता है, ये ज़्यादा मजबूत होते हैं। डिसएडवांटेजेस ऑफ Synthetic Fibres. अब देखिए एडवांटेजेस है तो डिसएडवांटेजेस भी होगा।
ये आज का सबसे अंतिम टॉपिक है, इसके बाद जितने सारे टॉपिक्स बचेंगे उसको अगले पार्ट में पढ़ना शुरू करेंगे। इसका सबसे पहला डिसएडवांटेज है कि इसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत कम होता है। जब इसको हाई टेम्परेचर में रखा जाता है तो ये गर्म होकर चिपचिपे मोती में बदल जाता है। आप इसको खुद भी कर सकते हैं, कोई भी synthetic fibre ले लीजिए और उसको आग के पास ले जाइए, वो गर्म हो जाएगा और गोल गोल बनने लगेगा, एकदम मोती जैसा उस पर बनने लगेगा। इसी वजह से सिंथेटिक के कपड़े पहनकर कभी भी किचन में काम नहीं करना चाहिए। किचन ही नहीं, कहीं पर भी अगर फायर वर्क होता है तो वहाँ पर सिंथेटिक का कपड़ा पहनकर नहीं जाना चाहिए। नेचुरल फाइबर्स के जस्ट अपोजिट synthetic fibres पसीने को एब्जॉर्ब नहीं कर पाते हैं, इसीलिए गर्मी के दिनों में या रेनी सीजन में ये हमारे लिए अनकंफर्टेबल होते हैं। और इसका तीसरा और सबसे खतरनाक डिसएडवांटेज है कि ये बायोडिग्रेडेबल नहीं होता है, ये सर गल नहीं सकता है, इसी वजह से इससे बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन होता है। तो फाइनली हमने यहाँ तक ये सभी टॉपिक्स को कंप्लीट कर लिया। अगर आपको इसका पार्ट टू भी चाहिए तो कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा। आपके क्लास के साइंस का PlayList ओपन करने के लिए लेफ्ट साइड में क्लिक कीजिए, वहाँ पर आपको एक लाइन से हर चैप्टर का वीडियो मिल जाएगा। और अगले क्लास का वीडियो देखने के लिए राइट साइड में क्लिक कीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में बहुत सारे नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।